आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए बॉलिवुड एक ट्रेस श्री देवी की अस्थिया शनिवार को रामेश्वरम में विसर्जित की जाएगी खबरों की माने तो श्री देवी के हस्थिया बोनी कपूर कलश्ट में अस्थिया लेकर यहाँ पहुँच गए हैं श्री देवी का जन्म तमिलनाडू में हुआ था इसलिए रामेश्वरम में उनकी अस्थिया विसर्जित की जा रही है बता दें कि श्री देवी का 24 फरवरी को दुबाई की एक होटेल में निधन हो गया था रिपोर्ट्स के अनुसार श्री देवी की दुबाई की एक होटेल के बाथा टब में ढूबने से मौत हो गई थी उनका पार्थेव शरीर 27 फरवरी को मुंबाई लाया गया था और 28 फरवरी को राजकिये समान के साथ अंतिमसंसकार किया गया था श्री देवी के अंतिमसंसकार के बाद बोनी कपूर ने सभी आभार माना था उन्होंने कहा था मैं अपने परिवार, दोस्तों, शुबचिंतकों और श्री देवी के फैंस का आभारी हूँ जो हमारे साथ खड़े रहे उन्होंने कहा था कि मैं भागेशाली हूँ कि मुझे अर्जुन और हंशुला का सहयोगा और प्यार मिला वे मेरे खुशी और जाहनवी के लिए मजबूत तम रहे